हेलो फ्रेंट्स वेलकुम तो माई चैनल आई वोप वोडर वेल अज मैं प्रोसा शेक करने जा रही हूँ हाँ आप्लाई आईशाडव अगर अगर आप डिप बीटिनर है और आप दो शेप्स को मिक्स करके अप्लाई करना चाहते हैं पर एक्जामपल जैसे मैं भी लगा रहा हैं तो किस ट्रेप्स से हम करेंगे किस रच से लगाएंगे अगर आप बीटिनर है अपको नहीं आ रहा है तो शल्य स्टार्ट करते हैं तो मैं आपके सामने फिर से रिक्रेट करके घ्राए हूँ पहले हैं पहले रिमूव कर लेती तो सबसे पहले मैं आपको रिमूव करके दिखा देती हूँ उसके बाद मैं अप्लाइं करूंगे आपके सामने कि हम कैसे क्रेट करेंगे दो शेट्स को मैं किस टाइप से यूज़ कर सकते हैं तो चलिए हो क्या सबसे पहले मैं अपने जो मेरा आइप्रस से डिफाइन करूंगी इसमें अपने आइलिट्स पे भी अप्लाइ करें ताकि जो भी शेड्स हम अप्लाइ करें पोस का परफेक्ट कलर में नजर आए है हमारे आइप्लाइ हूँ आप्लाइ हूँ तो यह लग गया देन जिसके बाद हम करेंगी जैसे कि मैंने अपने अपने देश से मैच रखाई आप जो भी आपको बितने आपको कर सकते हैं तो मैं पिंक एंड ब्लू ब्लू लूस करें तो सबसे पहले मैं लें जा रहे हूँ आप पे पिंक आईशाडो तो यह मैं ले नग्यां राओ का फिंग जाणने मिशिंक से और हूं मैं अपने सेंट्र की साइड Frau Gill सेंट्र आपर बड़े यह मैंने कर लिया अब इसके बाद मैं स्काइड कर जो तो मेक शूर आप किस जो जहांस आपने पिंग लगाया है इस पहले क्लीन कर लें तो के बाद ही आप सेकंड आइशाट अपने कि मैंने स्काइड कर लिया है तो यह मैंने कर लिया है अब इसे बीच में लग रहा है कि बिल्कुल हम्ने पार्टिशन उनार का है तो यह एच्छा लग रहा है तो इससे हम ब्लैंड कर देंगे तो ताकि वह अजीब सा ना लगी है तो यह हम कुछ इस तरह से ब्लेंड कर देंगे दोनों को मिक्स कर देंगे यह हो गया और जो हमारी ओपर लग रहा है इसको भी हलकी हाथों से इस तरह से ब्लेंड कर देंगे तैन हो यही सिंपल था बहुत उसके बाद मैं आप लगांजरू लाइनर यह मैंने बहुत पतला सा आई लाइनर लगा लिया है आप चाहे तो इसकी बाद मशकारा आप लगा सकते हैं अगर आप में था मुझे आई शेयलो दिखाना तो यह इस तरह से आप लाइ करें तो बहुत ही ईजी है और देखने में अच्छा लगते है लोग पर आप देख सकते हैं तो प्लीज आप ट्राइ करिएगा यह था मेर आज को वीडियो अगर आप को उच्छा लगद प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करके में जिरूरत आए कातले आपको थेंक्यू